Hello friends, welcome to my channel जय माता दी। इस वीडियो में आज हम सुनाएंगे हल षष्ठी व्रत कथा, जिसे हल छठ, हर छठ, बलराम जयंती, लहली छठ, कमर छठ और chandan chhath के नाम से जाना जाता है। इस व्रत को महिलाएं अपने बच्चों की लंबी आयु, उनके अच्छे स्वास्थ्य और उनके उज्जवल भविष्य के लिए रखती हैं। हल षष्ठी का व्रत भादौ माह की कृष्ण पक्ष की षष्ठी को रखा जाता है। कथा सुनने से पहले हम हाथ में कुछ पसई के चावल, ये पसई के चावल होते हैं, वो ले लेंगे और पुष्प ले लेंगे। फ्रेंड्स, इस पूजा में आपको जो सिंपल वाले सफ़ेद चावल होते हैं उनका यूज नहीं करना है। अब हम कथा सुनाएंगे। कथा इस प्रकार से है। एक ग्वालिन गर्भवती थी। बच्चे के जन्म लेने का समय नजदीक था, लेकिन उसका मन दही और दूध में ही अटका था। उसे लगा कहीं मेरा दूध और दही खराब ना हो जाए, इसलिए वह उसको बेचने के लिए चल दी। कुछ दूर पहुंचने पर ही उसे प्रसव पीड़ा हुई और उसने झरबेरी के ओट में एक बच्चे को जन्म दिया। उस दिन हल षष्ठी थी। थोड़ी देर विश्राम करने के बाद वह बच्चे को वहीं छोड़कर दूध दही बेचने के लिए चली गई। गाय भैंस के मिश्रित दूध को केवल भैंस का दूध बताकर उसने गांव वालों को ठग लिया। इससे व्रत करने वालों का व्रत भंग हो गया। इस पाप के कारण झरबेरी के नीचे स्थित पड़े उसके बच्चे को किसान का हल लग गया। दुखी किसान ने झरबेरी के कांटों से ही बच्चे के चिरे हुए पेट के टांके लगाए और चला गया। ग्वालिन लौटी तो अपने बच्चे को ऐसी दशा में देखकर उसे अपना पाप याद आया कि आज तो हल षष्ठी है और मैंने गाय के दूध को भैंस के दूध में मिलाकर आज सभी को दे दिया और सबके साथ छल किया है, जिसके कारण जिन महिलाओं ने हर षष्ठी का व्रत रखा होगा उनका व्रत भंग हो गया होगा। उसने सारे गांव में घूम घूम कर सभी गांव वालों को अपने इस ठगी की बात बताई। साथ ही उसने यह भी बताया कि मैंने आप लोगों के साथ ये ठग किया, जिसके कारण हल छठ माता ने रुष्ट होकर मेरे हाल के हुए बच्चे के प्राण हर लिए हैं। उसके सच बोलने पर सभी ग्रामीण महिलाओं ने उसको क्षमा कर दिया और आशीर्वाद दिया। इस प्रकार जब वह खेत पर लौट कर आई अपने पुत्र के पास तो उसने देखा कि उसका पुत्र बिल्कुल सही सलामत खेल रहा है। तभी से इस व्रत को मनाया जाने लगा। बोलिए हल छठ माता की जय। फ्रेंड्स, जब हम कथा संपूर्ण कर लेंगे तब जो पुष्प और चावल हमने हाथ में लिए हैं उसको थोड़े से चावल गौर माता को और थोड़े से चावल हल छठ माता को हम अर्पित कर देंगे। आप लोगों को मेरा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और यदि आप मेरे चैनल poonam ki aastha पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही bell आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम से मिल सके। कमेंट्स बॉक्स में हल छठ माता की जय अवश्य लिखिएगा। बोलिए हल छठ माता की जय।